Hello learners, welcome back to my YouTube channel and इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ कॉरिलेशन एनालिसिस का पार्ट थ्री और पार्ट वन और पार्ट टू में जो है बेसिक्स कॉरिलेशन के और स्केटर डायग्राम जो है डिटरमाइन करने का कॉरिलेशन कॉफिशिएंट को मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है। तो आपने अगर इससे पहले वाला वीडियो मिस किया है तो आपको वो ज़रूर देखना चाहिए और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Karl Pearson's coefficient of correlation को, ठीक है, क्या इसके फीचर्स हैं और क्या डिफरेंट फार्मूलाज हैं निकालने के Karl Pearson's coefficient of correlation को, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, Karl Pearson's coefficient of correlation जो है क्वांटिटेटिव मेथड है कॉरिलेशन को मेज़र करने का। जैसे आपने स्केटर डायग्राम सीखा था, वो ग्राफिकली मेथड था, ग्राफ की हेल्प से आप लोग कॉरिलेशन का पता करते थे। ये क्वांटिटेटिव मेथड है, ठीक है, और ये मेथड कार्ल पियर्सन ने ही दिया है और उन्हीं के नाम के बाद जो है इसका नाम पड़ा पियर्सन्स कॉफिशिएंट ऑफ कॉरिलेशन, ठीक है, Karl Pearson's coefficient of correlation. और ये वाला जो है बेस्ट मेथड या फिर एक आइडियल मेथड माना जाता है, ये आप इसके फीचर्स में भी पढ़ेंगे। अब इसके क्या-क्या, इसकी करैक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं, क्या-क्या इसके फीचर्स हैं, ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। फर्स्ट क्या है, knowledge of the direction of the correlation. देखो कॉरिलेशन के रिगार्डिंग जैसे हमने दो टर्म्स यूज़ की थी, डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन हमें ये बताता है कि हमारा कॉरिलेशन पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है, और मैग्नीट्यूड में उसके हमें कॉफिशिएंट का पता चलता है ना कि मॉडरेट डिग्री है, लो डिग्री है। ये सभी आपको मैंने कॉरिलेशन की जो बेसिक वीडियो है उसके उसमें बताया था, ठीक है। तो देखो अब Karl Pearson coefficient of correlation method से हमें जो है डायरेक्शन पता चल जाता है कॉरिलेशन का कि क्या वो डायरेक्शन पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, ठीक है। सेकंड है डिग्री भी पता चलती है हमें रिलेशनशिप की, ठीक है। By this method it become possible to measure correlation quantitatively. जो कॉरिलेशन कॉफिशिएंट की वैल्यू है, अब आपसे ये क्वेश्चन बन सकता है रेंज कहाँ है उसकी, माइनस वन से वन, ठीक है, माइनस वन भी इंक्लूडेड है, वन भी इंक्लूडेड है, ठीक है, बस ये ध्यान रखना इन्हीं के बीच में और यही वैल्यू हो सकती है। The value of coefficient of correlation gives knowledge about the size of relationship. हमें क्या बताता है, साइज क्या है, क्या डिग्री है उसकी। अब देखो थर्ड फीचर है ideal feature, ideal measure. It is considered to be an ideal measure of correlation, क्योंकि ये किस पे बेस्ड है, मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन। क्योंकि ये जो अपने फार्मूलाज में मीन स्टैंडर्ड डेविएशन का यूज़ करता है, ये एक आइडियल मेजर माना जाता है कॉरिलेशन का। तो ये भी आपको एक क्वेश्चन ध्यान रखना है, ठीक है।
और एक फोर्थ फीचर क्या है, देखिए जो कार्ल पियर्सन है मेथड वो बेस्ड है कोवेरियंस पे। किस पे बेस्ड है? कोवेरियंस पे बेस्ड है। और कोवेरियंस हम कैसे निकालते हैं, फार्मूला देखिए, दो वेरिएबल्स एक्स और वाई के बीच में कोवेरियंस निकालना हो तो देखिए समीशन ऑफ, अब किसका समीशन है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ, देखो एक्स में से उसका मीन माइनस करना और वाई में से उसका मीन माइनस करना, इनका समीशन डिवाइडेड बाय एन, कितने ऑब्जर्वेशंस हैं, कितने पेयर्स हैं एक्स और वाई के, ठीक है। या फिर इसको हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं। तो ये आप कोवेरियंस पे बेस्ड है। ये देखो ये छोटे-छोटे फार्मूलाज आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी बनते हैं, तो आपने इनको साथ के साथ नोट करना है। देखो जो मैग्नीट्यूड है कोवेरियंस का वो हमें पता चल जाता है। अब देखो अगर कोवेरियंस का जो मैग्नीट्यूड है वो ज़्यादा है तो हम ये कहेंगे कि higher is the degree of correlation. ध्यान रखना अगर कोवेरियंस का जो है मैग्नीट्यूड ज़्यादा आ रहा है तो हमारी कोरिलेशन की डिग्री भी हाई है, अदरवाइज क्या है वो लोअर है। ओके, अगर पॉजिटिव साइन है कोवेरियंस का तो हमारा कोरिलेशन भी पॉजिटिव होगा, और अगर कोरिलेशन नेगेटिव होगा, अगर हमारा कोवेरियंस का साइन क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। ये चीज़ ध्यान रखनी है आप लोगों को। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं कि हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं Karl Pearson coefficient of correlation की, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। देखो जो Karl Pearson coefficient of correlation है उसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक तो इंडिविजुअल सीरीज या फिर अनग्रुप डाटा भी बोलते हैं जिसको, और दूसरा क्या है in case of group data. जैसा कि वीडियो के में बताया मैंने फॉर्मूलाज डिस्कस करने और आपने इसके ज़रूर नोट्स बनाने हैं, ठीक है। तो पहली कैटेगरी क्या है, कोरिलेशन कोफिशिएंट को निकालना in case of individual series और अनग्रुप डाटा। तो सबसे जो पहला मेथड है वो है एक्चुअल मीन मेथड। कौन सा मेथड है? Actual mean method. ये वाला मेथड यूजफुल है when arithmetic mean happens to be in whole numbers और इंटीजर्स, यानी कि जब आपका अर्थमेटिक मीन होल नंबर्स में आ रहा है जैसे one two three four five, तो इजीली हो जाता है अगर आप एक्चुअल मीन मेथड को यूज़ करोगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, फॉर्मूला तो है ही, बट आपको ये देखिए सबसे पहले हम एक्स और वाई सीरीज़ का अलग-अलग अर्थमेटिक मीन निकाल लेंगे जिसको हम एक्स बार और वाई बार से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद क्या लेंगे आप, डेविएशंस लेंगे इंडिविजुअल वैल्यूज, ठीक है। Thus from the arithmetic means of two series deviations of the individual values are taken, ठीक है। और जो डेविएशन है एक्स सीरीज की उनको डिनोट कर रहे हैं हम स्मॉल एक्स से और वाई सीरीज को स्मॉल वाई से, इसीलिए एक्स क्या हो गया small x, x minus arithmetic mean of x her item में से, ठीक है।
उसके बाद जो है, जो डेविएशंस आई हैं उनको स्क्वायर किया जाता है और उनका समेशन किया जाता है, यानी कि एक्स वाले डेविएशन को स्क्वायर किया उसका समेशन, फिर वाई वाले डेविएशन का, ठीक है। फिर उसके बाद जो है अब आपका क्या होता है, जो कॉरस्पॉन्डिंग डेविएशंस है, यानी कि वही जो आपका एक्स एंड वाई आया है उसको क्या कर देते हैं हम आपस में मल्टीप्लाई। तो ये अब आपको जो ये स्टेप्स बताए हैं ना, ये इस फॉर्मूला के हैं। देखिए क्या फॉर्मूला है, summation of X Y, X Y यहाँ पे स्मॉल वाले हैं जो डेविएशंस करके आए हैं, वही आपको जो बताया था। नीचे क्या आ रहा है यहाँ पे, square root of summation of X square multiply summation of Y square, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि स्मॉल एक्स का मतलब क्या है, X minus arithmetic mean of X, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। The correlation coefficient has the value ranging between minus one and plus one, ये तो मैंने आपको बताया। तो ये वाला फॉर्मूला किस पे बेस्ड है, आप लोगों को ध्यान रखना है, ये पर्टिकुलर फॉर्मूला बेस्ड है एक्चुअल मीन मेथड पे, ओके। के बाद जो हमारा नेक्स्ट आता है that is assumed mean method. Assumed mean method में आपको इसको आप शॉर्टकट मेथड भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्या होता है, कई बार जो हमारा अर्थमेटिक मीन है वो होल नंबर्स में नहीं है, ठीक है। जो हमारा अर्थमेटिक मीन है वो not in whole numbers but in fraction, वो हमारा किसमें आ रहा है, फ्रैक्शन में आ रहा है। So in this method deviations from assumed mean of both the series X and Y are calculated, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप क्या करेंगे, वही वाले स्टेप्स है, बट वहाँ पे हमने अर्थमेटिक मीन को निकाला था, यहाँ पे हम एज्यूम मीन लेंगे। Any value of X and Y are taken as their assumed mean, ठीक है। फिर डेविएशंस निकालेंगे इंडिविजुअल आइटम से, जैसे कि हमने पहले निकाली थी, ठीक है। फिर डेविएशंस को आप सम अप करेंगे यहाँ पे, जिसको आप समेशन ऑफ डी एक्स बोलेंगे, क्योंकि डेविएशंस को जो आपने एज्यूम मीन से लिया, एक्स वाली डी एक्स हो गई, वाई वाली डी वाई, उनका क्या करेंगे समेशन। और जो आपकी डी एक्स स्क्वायर और डी वाई स्क्वायर भी आप निकालेंगे, फिर उनका भी क्या करेंगे, समेशन करेंगे, ठीक है। अब हर डी एक्स को डी वाई से मल्टीप्लाई करेंगे और जो इनका समेशन आएगा वो क्या कहलाएगा, summation of D X into D Y. और मेन जो आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है वो हमारा ये फॉर्मूला है, देखिए क्या है, N into summation of D X D Y minus अलग अलग से summation of D X into summation of D I D Y. ये इनका पहले मल्टीप्लाई किया हुआ है फिर समेशन है, ये अलग अलग से दोनों का क्या है, समेशन है। Divided by square root of आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, n into summation of D X square minus summation of D X का होल स्क्वायर, दोनों में डिफरेंस है ना, n into summation of D Y square minus में समेशन डी वाई का होल स्क्वायर। बस फॉर्मूला आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है, ओके। तो ये था इसका आपका, जब आप यूज़ करते हैं इसका कौन सा, एज्यूम्ड मीन मेथड, ओके।
उसके बाद थर्ड मेथड देखिए, method based on the use of actual data या फिर प्रोडक्ट मोमेंट मेथड या फिर डायरेक्ट मेथड भी बोलते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे आप कोई मीन नहीं निकाल रहे हैं, एक्चुअल डाटा को यूज़ कर रहे हैं और इस इस मेथड को हम लोग प्रोडक्ट मोमेंट मेथड भी बोलते हैं। When number of observations are few, यानी कि जब आप ऑब्जर्वेशंस कम हैं तब आप कोरिलेशन कॉफिशिएंट को सीधा कैलकुलेट कर सकते हैं, आपको कोई ज़रूरत नहीं है एक्चुअल मीन या फिर एज्यूम मीन से डेविएशंस को लेने की, ठीक है। तो इसमें आप कोरिलेशन कॉफिशिएंट निकालने के आपके पास क्या स्टेप रहेंगे? First of all values of variable X and Y series are summed up, अलग अलग से एक्स और वाई का समड अप करते हैं, जिसको हम समेशन ऑफ एक्स और समेशन ऑफ वाई बोलते हैं, ठीक है। फिर उसकी जो वैल्यूज़ हैं एक्स और वाई की, उसको अलग अलग स्क्वायर्ड अप करते हैं और उनके स्क्वायर का समेशन निकालते हैं। और एक्स और वाई को क्या किया जाता है, कॉरस्पॉन्डिंगली मल्टीप्लाई भी किया जाता है। और फॉर्मूला क्या है हमारे पास, जो बहुत है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट जानना, आर आपको पता है कोरिलेशन कोफिशिएंट की बात कर रहे हैं, summation of X Y minus summation of X into summation of Y by N, और अंडर नीचे क्या आ जाएगा आपका, divided by square root of summation of X square minus summation of X का होल स्क्वायर। दोनों में डिफरेंस है। देखो यहाँ पे आप एक्स का जो हर आइटम का स्क्वायर करके उसका समेशन निकाल रहे हैं, और यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, एक्स का जो समेशन किया है आपने उसका स्क्वायर कर रहे हैं सीधा, ऐसे ही वाई के केस में, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। अगला जो मेथड है that is variance covariance method. अभी हमने तीन मेथड पढ़ लिए हैं, actual mean, assume mean, actual data या फिर डायरेक्ट मेथड या फिर प्रोडक्ट मोमेंट भी बोलते हैं। अब वेरिएंस कोवेरिएंस मेथड जो बेस्ड रहेगा कोवेरिएंस पे, ठीक है। फॉर्मूला क्या रहता है ये ध्यान रखना है आप लोगों के लिए, covariance between X and Y divided by variance of X का स्क्वायर स्क्वायर रूट और वेरिएंस ऑफ वाई का स्क्वायर रूट, ठीक है, ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अब बात करते हैं covariance of X and Y, वो कैसे निकलेगा, और वो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया, बट आपको इसका जो फॉर्मूला है वो पता होना चाहिए। देखिए अगर यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला तब बेस्ड है जब आप एक्चुअल मीन से डेविएशंस लेते हैं। क्या फॉर्मूला है जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, समेशन ऑफ यहाँ पे क्या है आपका x minus x जो मीन है, y minus y का मीन, ये हमने अभी पढ़ी थी, डिवाइडेड बाय एन, ठीक है। और अगर आपने एक्चुअल वैल्यूज़ लेनी हो तो आपका ये वाला फॉर्मूला रहने वाला है, ठीक है, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है आप लोगों को। और अबव फॉर्मूला, ये जो हम फॉर्मूले की बात कर रहे हैं उसको हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं। एक्स यहाँ पे क्या है, स्मॉल एक्स, एक्स में से हर आइटम में से अर्थमेटिक मीन को लेस करना, और ये स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और ये क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई। तो ये आप लोगों को अच्छे से इन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये जो थे आप लोगों के लिए फॉर्मूलाज थे इसके कोवेरिएंस के।
अब रह गया ये तो हमने जो चारों डिस्कस किए, ये किस पे बेस्ड थे? इंडिविजुअल डाटा पे। अब बात करेंगे या फिर अनग्रुप डाटा पे था, अब ये है आपका ग्रुप्ड डाटा या फिर कॉन्टिन्यूस डाटा पे। अब क्या होता है, जब एक जो टू सीरीज़ में जो नंबर ऑफ आइटम्स है वो बहुत ज़्यादा लार्ज होती है तो हम उनको टू वे फ्रिक्वेंसी टेबल बनाते हैं, जिसको बाय वेरिएट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं। तो इससे फ्रिक्वेंसी हमें पता चल जाती है, यानी कि कोई वैल्यू कितनी बार आ रही है, ठीक है। तो जो है आप इसको टेबल बनाते हैं, जो class intervals for Y variables उनको हम कॉलम हेडिंग में डालते हैं और एक्स वेरिएबल्स को रो हेडिंग में, जिसको हम स्टब्स भी बोलते हैं, ठीक है। फिर फ्रीक्वेंसी निकालते हैं टेलीबार्स का यूज़ करके। फॉर्मूला आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस यहाँ पे आप फ्रीक्वेंसी आ गई ना, बाकी वही वाला सेम है आपका जो एज्यूम इन में आपने किया था। N into summation of F D X D Y minus summation of F D X into summation of F D Y divided by square root of N into F D X का square minus summation F D X का होल स्क्वायर। ऐसे ही वाई के केस में यहाँ पे देखो N into F D Y का square summation minus summation of F D Y का होल स्क्वायर। ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है। और इसके लिए वही स्टेप्स है आपके, आपने स्टेप डेविएशन एक्स वेरिएबल्स के निकालने हैं, इसको हम डी एक्स से डिनोट करेंगे, ऐसे ही वाई वेरिएबल्स के। फिर उनको आपने जो मल्टीप्लाई करना है कॉरस्पॉन्डिंग फ्रिक्वेंसी से, एक्स वाले वेरिएबल की कॉरस्पॉन्डिंग फ्रिक्वेंसी से और वाई वाले की, ठीक है। अब उसके बाद अब आपने क्या करना है, square deviation of X variable को भी उसकी फ्रिक्वेंसी से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। वो कैसे, एफ डी एक्स को डी एक्स से मल्टीप्लाई करके, ऐसे ही एफ डी एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ऐसे ही एफ डी वाई स्क्वायर आ जाएगा। ओके, फिर आप F D X Y, F D X D Y निकालेंगे, वो आपकी जो सेल में फ्रिक्वेंसी दी होगी उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो adding all the concern values vertically as well as horizontally, ये आपको मैं एक वो बता रही हूँ फॉर्मूला, ठीक है। Summation of F D X D Y आ जाएगा और फिर जो हमने यहाँ पे फॉर्मूला डिस्कस किया था इसके अंदर वैल्यू पुटअप करनी होती है, ठीक है। तो आप लोगों को ये चीज़ें अच्छे से क्लैरिफाई होनी चाहिए, ठीक है। और ये जो है हमने डिफरेंट मेन मेन जो मेरा मोटिव था आप लोगों के साथ फॉर्मूला डिस्कस करने का था, ताकि आप लोगों को अच्छे से क्लैरिटी हो कि हमने कैसे इसको फॉर्मूलाज को याद करना है अच्छे से और क्या-क्या फीचर्स है। ओके, अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। Thank you so much.